Good morning students. <clears throat> Today we also study the numericals on the stoichiometric of mass mass relationship and mass volume relationship. बच्चों अपने पीछे के शायद न्यूमेरिकल काफ़ी अच्छे से किए होंगे। अगर हमने अब तक के जो न्यूमेरिकल्स को अच्छे से किया है तो अब आगे प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। देखिए हमारे पास एक क्वेश्चन अभी, a sample of dolomite contain. सबसे पहले हम डोलामाइट को समझिए कि डोलामाइट क्या होता है। What is the dolomite? Dolomite हमारे पास एक और है, ये किसका मिक्सर होता है? कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट। यानी कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट के कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलते हैं? डोलामाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Dolomite. Clear? Calcium carbonate और मैग्नीशियम कार्बोनेट। हमारा सैंपल है किसका? Dolomite. Contain 45% calcium carbonate, जिसमें 45% क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट प्लस 40% क्या है? Magnesium carbonate. 45% उसमें है कैल्शियम कार्बोनेट और 40% है magnesium carbonate and 15% clay, और 15% क्या है? Clay particles. Calculate mass of sulphuric acid. हमें सल्फ्यूरिक एसिड का मास फाइंड आउट करना है जो 30% strength required completely with 10 gram sample, जो इस 10 ग्राम सैंपल से रीड करेगा। तो पहले हम इस क्वेश्चन से डोलामाइट का मास निकाल लें। Dolomite is the combination of calcium carbonate magnesium carbonate. तो first of all we find out the mass of dolomite. तो सबसे पहले हम यहाँ पर किसका मास फाइंड आउट करेंगे? डोलामाइट का मास। तो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट कितना है आपके पास? 45%। कितने में से? 100 में से। क्लियर? जो 45% कितने में से? 100 में से। और हमारा सैंपल कितना है? 10 ग्राम है। क्लियर? तो it means हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट की अमाउंट हमारे पास कितनी है? 45। कितने में से? 100 में से। यानी 45 gram calcium carbonate is present in 100 gram. Clear? यानी 45 जो हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट है, यानी हम आपको बता रहे हैं इसमें जो 45 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है, 45 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट वो कितने में से आपका 100 ग्राम में से है ना? कितने में से प्रेजेंट आपका? 100 ग्राम। हमें 10 ग्राम सैंपल में से फाइंड आउट करना है। किसमें से फाइंड आउट करना है? 10 ग्राम सैंपल। इसका मतलब जो हमारा 100 ग्राम सैंपल होगा, यानी इन 100 ग्राम सैंपल Calcium carbonate is 45 gram. 100 ग्राम में कितना है? 45 ग्राम। एक ग्राम में कितना प्रेजेंट होगा? 45 बाई हंड्रेड। और हमें सैंपल कितना है? 10 ग्राम। तो 10 ग्राम में कितना प्रेजेंट होगा? इंटू में 10। तो ये हमारे पास कितना आ गया आपके पास? 4.5 ग्राम आ गया। कितना आ गया आपका? 4.5 ग्राम। ध्यान से देखिए दोबारा से, हमारा जो कैल्शियम कार्बोनेट वो कितना 45% है ना, यानी 45 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट कितने में? 100 में है। हमें 10 ग्राम में निकालना है। इसका मतलब इन 100 ग्राम सैंपल, 100 ग्राम सैंपल में कितना कैल्शियम कार्बोनेट है? 45 ग्राम। वन में कितना होगा? 45 बाई हंड्रेड और 10 ग्राम इंटू में 10। तो ये हमारा किसका वेट आ गया? कैल्शियम कार्बोनेट का। अब मैग्नीशियम कार्बोनेट निकालें, वो कितना है बच्चों मैग्नीशियम कार्बोनेट? वो हमारा 40%। क्लियर, यानी in 100 gram sample magnesium carbonate is 40 gram, यानी 100 में कितना परसेंट है? 40 ग्राम परसेंट है। तो वन में कितना परसेंट होगा आपके पास? 40 बाई हंड्रेड। हमारे पास सैंपल कितना? 10 ग्राम, तो 10 ग्राम में कितना होगा? इंटू में 10, that is 4 ग्राम। तब हमारे पास डोलोमाइट कितना आएगा अभी आपके पास? डोलोमाइट मैंने क्या बताया अभी? Calcium carbonate plus magnesium carbonate, दोनों का सम है ना आपका डोलोमाइट। तो कैल्शियम कार्बोनेट कितना? 4.5 ग्राम और मैग्नीशियम कार्बोनेट कितना? 4, दैट इज 8.5 ग्राम आ गया। यानी यहाँ से हमारा जो डोलोमाइट का वेट है वो कितना है आपका? 8.5 ग्राम। एक बार यहाँ तक कि क्वेश्चन को दोबारा समझिए, फिर हम इक्वेशन का रोल आएगा इसमें। एक हमारे पास sample of dolomite contain, dolomite में क्या 45% कैल्शियम कार्बोनेट और 40% मैग्नीशियम कार्बोनेट और 15% क्ले, और हमारा टोटल कितना सैंपल है? 10 ग्राम सैंपल है। इसका मतलब 45% कैल्शियम कार्बोनेट है, तो 100 ग्राम सैंपल में कितना कैल्शियम कार्बोनेट है? 45 ग्राम। वन में कितना होगा? 45 बाई हंड्रेड, और टोटल हमारा सैंपल कितना? 10 ग्राम, तो 10 ग्राम में कितना होगा? इंटू में 10, that is 4.5 gram. Secondly हमारा जो मैग्नीशियम कार्बोनेट है वो कितना है? 40% है। इसका मतलब 100 में कितना मैग्नीशियम कार्बोनेट है? 40 ग्राम। एक में 40 बाई हंड्रेड और 10 ग्राम इंटू में 10 gram, that is equal to 4 gram. तो हमारा डोलोमाइट क्या है? दोनों का कॉम्बिनेशन, दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया तो 4.5 प्लस 4 8.5 ग्राम। अब क्वेश्चन क्या है? Calculate the mass of sulphuric acid. हमें सल्फ्यूरिक एसिड का मास निकालना है जो 30% स्ट्रेंथ है, require to completely react with sample, मतलब जो डोलोमाइट से रिएक्शन करेगा। कह रहे हमारा डोलोमाइट क्या है? Calcium carbonate plus magnesium carbonate, इससे कौन रिएक्शन करेगा? H two S O four. तो हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा अभी आपके पास? यहाँ जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है वो हमारे पास क्या होगा?
C S O four plus M G S O four, clear. उसके साथ में हमारे पास two C O two plus two H two. Reaction को बैलेंस करने पर टू लग गया आपका। ये हमारे पास इक्वेशन हो गई और इक्वेशन हमारे पास क्या है, बैलेंस भी है। तो ये हमारे पास टोटल वेट क्या है आपके पास, डोलोमाइट है। इसका मोलिकुलर मास एक मोल के लिए यहाँ पर एक मोल है तो इसका मास हंड्रेड और इसका मास कितना है एक मोल के लिए एटी फोर, यानी वन एटी फोर ग्राम हो गया। क्योंकि डोलोमाइट क्या है, calcium carbonate plus magnesium carbonate का कॉम्बिनेशन। कैल्शियम कार्बोनेट हंड्रेड ग्राम और मैग्नीशियम कार्बोनेट एटी फोर ग्राम, तो ये कितना होगा आपका वन एटी फोर ग्राम। एक मोल एच टू एस ओ फोर का वेट कितना होता है आपके पास, two plus thirty two plus four into sixteen. जो इनके एटॉमिक मास का सम मॉलिक्यूलर मास ही फाइंड आउट कर रहे हैं, तो ये कितना होगा आपका टू इंटू में नाइन्टी एट ग्राम। क्लियर। अब देखिए हमारा जो वन एटी फोर डोलोमाइट है वो किस रिएक्शन करेगा, इतने सल्फ्यूरिक एसिड से, और हमें एट पॉइंट फोर ग्राम को निकालना है तो एट पॉइंट फोर ग्राम निकाल लीजिए, यानी one eighty four gram dolomite react with sulphuric acid two into में नाइन्टी एट ग्राम, तो वन में कितना रिएक्शन करेगा, two into ninety eight upon one eighty four. हमारा डोलोमाइट कितना है, eight point five gram, eight point five gram कितने से रिएक्शन करेगा, इंटू एट पॉइंट फाइव। ये हमारे पास क्या आ गया, टोटल वेट आ गया। ये क्या आ गया आपका टोटल वेट। क्लियर। जो हमारा सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करेगा, इसको नॉर्मली सोल्व कर लेते हैं। Forty nine point eight point five upon forty six. Clear. अब हमारे पास जो सल्फ्यूरिक एसिड है, एक ग्रुप पर आइए दोबारा से, हमें सल्फ्यूरिक एसिड की अमाउंट निकाली जो थर्टी परसेंट स्ट्रेंथ रखता है। कितनी स्ट्रेंथ रखता है, थर्टी, यानी थर्टी कितने में प्रेजेंट है, हंड्रेड में, और ये हमारा सल्फ्यूरिक एसिड का वेट आया है। इसका मतलब thirty gram sulphuric acid is present in hundred gram, तो वन में कितना हो जाएगा आपके पास, हंड्रेड अपॉन में थर्टी, और हमारे पास कितना सल्फ्यूरिक एसिड, forty nine point eight point five upon forty six, तो कितने में होगा, forty nine into eight point five upon forty six. ये हमारा किसका वेट आ गया, वो सल्फ्यूरिक एसिड का वेट आ गया। चलिए इस क्वेश्चन को दोबारा से देखिए, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है।
A sample of dolomite contain 45% calcium carbonate, 40% magnesium carbonate, 15% clay. Clear? तो हमें मास ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड निकालना है जो 30% स्ट्रेंथ यूज होता है सल्फ्यूरिक एसिड का मास, और हमारा डोलोमाइट का सैंपल कितना है 10 ग्राम। इसका मतलब हमारा जो 45 कैल्शियम कार्बोनेट वो कितने में, 100 में है ना, इसका मतलब 100 ग्राम सैंपल में कितना कैल्शियम कार्बोनेट है 45, एक में 45 बाई 100, हमें 10 ग्राम सैंपल में निकालना है तो 10 ग्राम में कितना होगा इंटू में 10 ग्राम, दैट इज 4.5 ग्राम। सेम इसी टाइप से हम 100 ग्राम मैग्नीशियम कार्बोनेट है कितने में प्रेजेंट है 100 ग्राम में 40 ग्राम मैग्नीशियम कार्बोनेट। जो 100 ग्राम सैंपल होगा तो उसमें मैग्नीशियम कार्बोनेट कितना है 40% है तो 40 ग्राम, 1 में 40 बाई 100 और 10 ग्राम इंटू में 10। तो हमारा डोलोमाइट क्या है, calcium carbonate plus magnesium carbonate का कॉम्बिनेशन, दोनों को ऐड किया तो हमारा कितना आ गया 8.5 ग्राम, दैट इज डोलोमाइट। अब इस डोलोमाइट के हम सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करेंगे, calcium carbonate plus magnesium carbonate plus H two S O four, यहाँ से क्या बनेगा कैल्शियम सल्फेट मैग्नीशियम सल्फेट, यहाँ से टू सी ओ टू आउट हो गया और ये यहाँ से एक ऑक्सीजन इस टू एस टू से वाटर का फॉर्मेशन हो गया आपका। क्लियर। अब हमारा जो डोलोमाइट है वो क्या है, dolomite is the combination of calcium carbonate plus magnesium carbonate. यहाँ रिएक्शन का एक एक मोल है, एक मोल का वेट कितना होगा इसका 100 ग्राम, जिसका मोलिकुलर मास रहेगा, इसके एक मोल का वेट कितना 84, तो 184 ग्राम आ गया। यहाँ सल्फ्यूरिक एसिड के 2 मोल्स है, एक मोल का 49 होता है ना 98 होता है, 2 मोल्स का कितना होगा 2 इंटू में 98। अब हमारा 184 जो डोलोमाइट वो कितने सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करता है, 2 इंटू में 98 ग्राम से, इससे तो 1 कितने से रिएक्शन करेगा, और हमारा डोलोमाइट कितना है 8.5 ग्राम, 8.5 ग्राम किस रिएक्शन करेगा, ये वेट आ गया। अब हमें तो सल्फ्यूरिक एसिड की अमाउंट निकालनी जो 30% यूज होते हैं, यानी 30 ग्राम कितने में प्रेजेंट आपका 100 में प्रेजेंट है, 1 में 100 बाई 30 और ये सल्फ्यूरिक एसिड इंटू में दिस। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, ध्यान से देखिए एक बार इसको। 1 gram of mixture of potassium and sodium chloride, यानी हमारे पास एक है सोडियम क्लो-, है सोडियम क्लोराइड और एक है पोटासियम क्लोराइड, दोनों का मिक्सचर कितना है 1 ग्राम मिक्सचर है, यानी 1 gram mixture of sodium and potassium chloride on treatment with aqueous silver nitrate give 2 gram AgCl। जब ये सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करेंगे तो हमें 2 ग्राम AgCl का फॉर्मेशन होगा, 2 ग्राम AgCl। तो हमें प्रत्येक सोल्ट की कंपोजिशन निकालनी, क्या निकालनी है कंपोजिशन।
मतलब इस सोल्ट किस रिएक्शन करेंगे? सिल्वर नाइट्रेट से। It's okay, they are react with the silver nitrate. जब इस सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करेंगे तो इनकी कंपोजिशन निकालनी है। मान लीजिए कि इसका वेट हमारे पास एक ग्राम है, तो इसका वेट कितना होगा आपका? वन माइनस एक्स ग्राम हो गया। क्लियर? किसी का भी आप एक ग्राम मान सकते हैं तो दूसरे क्या होगा? वन माइनस एक्स ग्राम ना, सॉरी, इसका अगर हमने एक्स ग्राम मान लिया तो इसका हमने एक्स ग्राम मान लिया तो ये क्या होगा? वन माइनस एक्स ग्राम। दोबारा से देखिए, NaCl plus KCl salt का टोटल वेट कितना हमारे पास? वन ग्राम है। इसका वेट अगर हमने एक्स ग्राम माना तो इसका क्या होगा? वन माइनस एक्स। इसका एक्स मानते तो इसका क्या हो जाता? वन माइनस एक्स ग्राम हो जाता। क्लियर? तो वन ग्राम मिक्सचर हमारा जो किस रिएक्शन करता है? पोटासियम और सोडियम क्लोराइड किस रिएक्शन करते हैं? सिल्वर नाइट्रेट। ये NaCl है, ये भी किस रिएक्शन करता है? सिल्वर नाइट्रेट से, AgNO3 से। और जो KCl है वो भी किस रिएक्शन करता है? सिल्वर नाइट्रेट से। तो देखिए plus minus plus minus break हो गया। इसका जो प्लस है इसके माइनस से जुड़ेगा यानी NaNO3, और इसका माइनस इसके प्लस यानी AgCl, ऐसे प्लस माइनस ब्रेक हो गया आपके। ये AgCl बन गया यहाँ से, और यहाँ से क्या आउट हो गया आपका? K plus N O three minus, that is K N O three. It's okay. तो अब बच्चों ध्यान से देखिए, आपको क्वेश्चन बहुत सिंपल है। हमारा जो NaCl है, NaCl जब सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करता है सोडियम क्लोराइड तो हमें क्या मिलता है? सिल्वर क्लोराइड। और यहाँ पोटासियम क्लोराइड भी सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करता है तो भी क्या मिलता है? Silver chloride. और वो टोटल सिल्वर क्लोराइड कितना मिलेगा हमें? टू ग्राम मिलेगा। कितना फॉर्मेशन होगा? टू ग्राम। तो हमें इनकी प्रत्येक की कंपोजिशन निकालनी सैंपल में। क्लियर? यानी वन ग्राम मिक्सचर था पोटासियम और सोडियम, तो ये हमारा टोटल वन ग्राम है। ये एक्स ग्राम माना तो ये कितना होगा? One minus x gram. Clear? NaCl के सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन की तो हमारा AgCl बना, KCl के सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन की तो हमारा AgCl बना। अब यहाँ पर इसका एक मोल का वेट क्या होगा? जो इसका मोलिकुलर मास होगा 58.5 ग्राम। इस AgCl के एक मोल का वेट कितना होता है? सिल्वर का 108 और 35.5, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास? 143.5 ग्राम। क्लियर हो गए? अब बच्चों हमारे पास यहाँ पर पोटासियम क्लोराइड 39 प्लस में, तो कितना होगा? 74.5। क्लियर? और ये हमारा 143.5। क्लियर? इसका मतलब देखिए, जो हमें सिल्वर क्लोराइड का वेट निकालना है ना, तो 58.5 ग्राम NaCl react with AgCl, कितनी AgCl से रिएक्शन करता है? 143.5 ग्राम। इसका 1 ग्राम कितने से रिएक्ट करेगा? 143.5 अपॉन 58.5। और इसका हमारे पास एक्स ग्राम है तो एक्स ग्राम कितने सिलेक्शन करेगा? इंटू में एक्स। क्लियर। इसी टाइप से इसका 74.5 ग्राम KCl react with AgCl, AgCl का कितना वेट है? 143.5 और 1 में कितना रिएक्शन करेगा? 143.5 अपॉन 74.5 और इसका वेट कितना है? 1 माइनस एक्स ग्राम। 1 माइनस एक्स किससे रिएक्शन करेगा? इंटू में 1 माइनस एक्स। अब यहाँ पर भी हमारा सिल्वर क्लोराइड का वेट ये आया NaCl के साथ और KCl के साथ सिल्वर क्लोराइड का वेट ये आया, दोनों का वेट किसके बराबर है? 2 ग्राम, क्योंकि हमें टोटल AgCl कितना मिल रहा है? 2 ग्राम मिल रहा है, यानी 143.5 x upon 58.5 plus 143.5 74.5, ये 1 माइनस एक्स। ये टोटल वेट कितना हमारे AgCl? 2 ग्राम है। कितना है? 2 ग्राम। अब यहाँ से हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जो x की वैल्यू आएगी यानी वेट ऑफ NaCl तो कितना आ गया हमारे पास, जो x की वैल्यू आएगी वही आएगी, और वेट ऑफ KCl कितना आ जाएगा आपका? 1 माइनस एक्स। 1 में से इस x को क्या कर देंगे हम? माइनस कर देंगे। क्लियर। चलो बच्चों दोबारा देखिए एक बार, ये तो ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन तो हम पहले भी कर चुके हैं काफ़ी। 1 ग्राम मिक्सचर है पोटासियम एंड सोडियम क्लोराइड, इसका मतलब sodium chloride plus potassium chloride is equal to the 1 gram. Clear. ये हमारा एक्स ग्राम है तो ये कितना होगा? 1 माइनस एक्स ग्राम। क्लियर, क्योंकि टोटल मिक्सर का वेट है एक है 1 ग्राम है, तो NaCl को हमने एक्स माना तो ये कितना होगा? 1 माइनस एक्स। जब भी कहता है हमारा एक्सेस सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करते हैं तो 2 ग्राम ऑफ AgCl का फॉर्मेशन होता है। कितना AgCl बनेगा? 2 ग्राम। इसका मतलब NaCl silver nitrate से रिएक्शन करेगा तो हमारा NaNO3 plus AgCl बन रहा है। ऐसे KCl भी सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करेगा तो AgCl plus KNO3 बनेगा। तो हमें तो यहाँ से सिल्वर क्लोराइड का मास निकालना है ना, तो यहाँ से बच्चों रिएक्शन में एक मोल है, इसका भी, इसका भी एक मोल है। इसके एक मोल का वेट क्या हो जाएगा? जो इसका मोलिकुलर मास रहेगा 58.5 ग्राम। इसके एक मोल का वेट क्या होगा? जो इसका मोलिकुलर मास रहेगा 143.5 ग्राम। बच्चों कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक हो तो आप उसको रिकवर कर लीजिए। क्लियर। एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन में जो आपके कैलकुलेशन में मिस्टेक हो तो उसका आप रिकवर कर सकते हैं।
या वन ग्राम एन है, इसका मास कितना है? फिफ्टी एट पॉइंट फाइव या वन ग्राम एजीसीएल का मास कितना है? One forty three point five one इसका मोलर मास, देखिए इस सिल्वर का एटॉमिक मास होता है एक सौ आठ और क्लोरीन का पैंतीस पॉइंट पाँच तो कितना होगा? एक सौ तैंतालीस पॉइंट पाँच। क्लियर? तो अगर fifty eight point five N कितने जी से कितने जी सी एल से रिएक्शन करता है? One forty three point five gram से। वन किससे रिएक्शन करेगा? One forty three point five upon fifty eight point five और इसका एक्स ग्राम कितने से रिएक्शन करेगा? इंटू में एक्स। क्लियर? सेम इसी टाइप से इसका सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव किससे रिएक्शन करेगा? One forty three point five one में डिवाइड कर देंगे और वन माइनस एक्स कितने से रिएक्शन करेगा? इंटू में वन माइनस एक्स। ये भी हमारा सिल्वर क्लोराइड का वेट है, ये भी सिल्वर क्लोराइड का वेट है और दोनों का सम किसके बराबर आएगा? टू ग्राम के बराबर। किसके बराबर आएगा? टू ग्राम। यहाँ से हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। अब जो एक्स की वैल्यू आएगी वो हमारा क्या आएगा? Weight of N A C L और वेट ऑफ के सी एल क्या आएगा? One minus x. Clear? Next question हमारे पास बच्चों ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन ध्यान से देखिए, एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। Chlorine is prepared in the laboratory by treating M N O two with aqueous H C L. ये कहता है जब M N O two H C L से रिएक्शन करता है तो हमें क्लोरीन का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है? क्लोरीन इन द लेबोरेटरी। जो लैब के अंदर हम क्लोरीन का फॉर्मेशन कैसे करते हैं? Manganese dioxide react with aqueous hydrochloric acid. और हमारे यहाँ तो इक्वेशन दे रखी है, इक्वेशन दे दी तो हमारी प्रॉब्लम वैसे क्लियर। देखिए इक्वेशन क्या है, four H C L plus M N O two two H two O plus M N C L two और प्लस में C L two. Chlorine is prepared in the lab. Chlorine को लैब में बनाया गया है by treating with M N O two with aqueous H C L. जब M N O two aqueous H C L से रिएक्शन करेगा तो हमारे पास क्लोरीन का फॉर्मेशन होगा और इक्वेशन में दे रखी है। तो how many grams of H C L react, ये कहता है how many grams of H C L react, H C L कितना रिएक्ट करेगा with five gram of M N O two. इसका वेट कितना दे रखा फाइव ग्राम, इसके five gram M N O two से एच सी एल कितना रिएक्ट करेगा ये बताना है। क्लियर? चलो बच्चों पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो हमारा एच सी एल है इसके कितने मोल है? फोर मोल। एक मोल का वेट कितना होता है? One plus thirty five point five और फोर मोल को फोर से मल्टीप्लाई कर दिए। क्लियर? तो हमारे पास कितना होगा? Four into thirty six point five, that is 146 ग्राम आ गया। कितना का? 146.0 ग्राम आ गया। क्लियर? ऐसे एम एन ओ टू का यहाँ पर एक मोल है, इसका एक मोल का वेट क्या हो जाएगा? 1 मैग्नीज 55 प्लस 2 इंटू में 16, तो कितना आ गया? 87 ग्राम। एक मोल का वेट कितना आ गया? 87 ग्राम। अब क्वेश्चन देखिए हमारे पास, हमें how many grams of H C L हमें एच सी एल का मास फाइंड आउट करना है, किससे निकालना है? 5 ग्राम एम एन ओ टू से। इसका मतलब by the reaction M N O two का इक्वेशन के अकॉर्डिंग, हमारी जो केमिकल इक्वेशन है उसके अकॉर्डिंग एम एन ओ टू का वेट कितना आपके पास? 87 ग्राम है। एम एन ओ टू का वेट कितना? 87 ग्राम। जबकि एच सी एल का वेट कितना है? 146.0 ग्राम, 146.0 ग्राम। इसका मतलब by the equation 87 gram of M N O two manganese dioxide react with aqueous H C L. कितने एक्वस एच सी एल से रिएक्शन करता है? 146 ग्राम से। इसका एक ग्राम कितने से रिएक्शन करेगा? 146 बटे 87। हमारे पास इसका कितना दे रखा है? 5 ग्राम। तो इसका 5 ग्राम किस रिएक्शन करेगा? इंटू में 5। यस, सिंपल सा क्वेश्चन था। दोबारा से देखिए एक बार। Chlorine is prepared in the laboratory. हमारा क्लोरीन का फॉर्मेशन होता है लैब के अंदर by treating manganese oxide with aqueous H C L. जब मैग्नीज ऑक्साइड की सिलेक्शन करेगा एक्वस एच सी एल से, अकॉर्डिंग टू द इक्वेशन, हमें इक्वेशन दे रखी है। देखिए हमारे जो इक्वेशंस हैं स्टोइकियोमेट्री के जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें हमें मेन रिक्वायरमेंट केमिकल इक्वेशन की होती है। हमें मेन रिक्वायरमेंट किसकी होती है? केमिकल इक्वेशन। और सेकेंडली उसको हमें बैलेंस करना होता है। सेकेंडली उसको क्या करना होता है? बैलेंस। तो हमारे पास यहाँ तो केमिकल इक्वेशन भी गिवन और वो ऑलरेडी बैलेंस भी है, तो हमारी हाफ प्रॉब्लम तो वैसे भी होगी इसमें। तो अब देखिए हमारी इक्वेशन ये दे रखी है, four H C L plus M N O two change into two H two plus M N C L two plus C L two. Chlorine का फॉर्मेशन हो रहा है इन द लेबोरेटरी। अब ये कह रहा है कि how many grams of H C L react, how many grams of H C L react, H C L कितना रिएक्शन करेगा, हाउ मेनी ग्राम्स, कितने ग्राम्स रिएक्शन करेगा with M N O two, five gram M N O two से। क्लियर। इसके यहाँ पर 4 मोल थे बच्चों। हमारा जो वेट होता है अगर एक मोल होता है तो उसके मोलिकुलर मास के बराबर हो जाता है। देखिए एच सी एल का मोलिकुलर मास क्या होगा? One plus thirty five point five. अब 4 मोल है तो 4 मोल का वेट क्या हो जाएगा? उस मोलिकुलर मास को हम 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि मोल कैसे निकलते हैं? Given weight divide by molecular weight. अब गिवन वेट हमें निकालना है, divide by molecular weight is equal to mole, तो मोल हमारे 4 है तो उससे कौन मल्टीप्लाई हो जाएगा? मोलिकुलर मास। जब इसकी मोलिकुलर मास क्या हो गया?
हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन, क्लोरीन का thirty point five, thirty six point five, four मिले तो फोर से मल्टीप्लाई किया, that is equal to one forty six point zero gram. Clear. इसके बाद M N O two, M N O two का वेट क्या होगा, मैग्नीज का एटॉमिक मास कितना है फिफ्टी फाइव और ऑक्सीजन का कितना हो गया थर्टी टू, टू ऑक्सीजन है तो एटी सेवन ग्राम। अब हमें एच सी एल का तो वेट निकालना है किससे, एम एन ओ टू से, तो पहले एम एन ओ टू लेंगे। Eighty seven gram M N O two किस रिएक्शन करता है एच सी एल के, वन फोर्टी सिक्स रिएक्शन करता है, और वन किस रिएक्शन करेगा one forty six upon eighty seven, और इसका फाइव ग्राम किस रिएक्शन करेगा इंटू में फाइव ग्राम। तो ये हमारा किसका वेट आ जाएगा आपके पास, एच सी एल का वेट आ गया। किसका वेट आ गया आपके पास, H C L. It is the weight of the H C L. It's okay. Next में बच्चों मास वॉल्यूम रिलेशनशिप के क्वेश्चन करते हैं।